ये है दिल्ली दर्पण।
नमस्कार, मैं हूं बॉबी मिश्रा और आप देख रहे हैं दिल्ली दर्पण टीवी। राजधानी दिल्ली में लगातार बीजेपी और आम आदमी पार्टी के बीच तकरार कम होने का नाम नहीं ले रही। बीजेपी दिल्ली के सभी विधानसभा सीटों पर jan chetna rally कर रही है और लगातार दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के ऊपर भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप लगा रही है। इसी कड़ी में किराड़ी विधानसभा में बीजेपी ने jan chetna rally कर दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के ऊपर निशाना साधा। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के सरकारी आवास पर खर्च हुए रकम को लेकर के बीजेपी लगातार हमलावर है। इसी कड़ी में दिल्ली बीजेपी की ओर से किराड़ी विधानसभा में jan chetna rally आयोजित की गई। कार्यक्रम में मुख्य वक्ता के तौर पर दिल्ली विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष रामवीर सिंह विधूड़ी पहुंचे और कार्यकर्ताओं को संबोधित किया। कार्यक्रम में पहुंचे नेता प्रतिपक्ष रामवीर सिंह विधूड़ी का स्वागत जिलाध्यक्ष बाहरी जिला बजरंग शुक्ला ने किया। कार्यक्रम को असम के सह प्रभारी पवन शर्मा सहित पार्टी के वरिष्ठ नेताओं ने संबोधित किया। jan chetna rally को संबोधित करते हुए असम के सह प्रभारी पवन शर्मा ने कहा कि जिन वादों के साथ दिल्ली में अरविंद केजरीवाल की सरकार बनी थी, मुख्यमंत्री ने जनता को मूर्ख बनाने का काम किया है और दिल्ली की जनता को ठग लिया है।
दिल्ली भर में आठ साल से जो सरकार चल रही है और सरकार जो जो वादे करके आई थी, जिन वादों को लेकर जनता को भ्रमित करने का प्रयास किया था, प्रयत्न किया था और कैसे कैसे वादे लोगों के सामने किए थे, अगर मित्रों उनकी चर्चा करने की बात आती है तो स्वाभाविक तौर पर लगता है कि आठ साल से जो सरकार चल रही है ये एक ऐसी सरकार है, ना उसका कोई सर है ना कोई उसका पांव है, लेकिन आठ साल से लगातार लोगों को धोखा देकर।
नेता प्रतिपक्ष रामवीर सिंह विधूड़ी ने किराड़ी विधानसभा में jan chetna rally को संबोधित करते हुए अरविंद केजरीवाल की सरकार के कार्यों को गिनाया और कहा कि दिल्ली सरकार ने ना तो अब तक अच्छे अस्पताल खोले हैं, ना ही एक भी स्कूल खोले गए। पुराने स्कूल को बंद कर दिया गया। डी टी सी की भी कई बसें बंद हो गई। उन्होंने कहा कि मैंने दिल्ली विधानसभा में पहले ही कहा था कि यदि नई एक्साइज पॉलिसी को सरकार वापस नहीं लेगी तो मैं अपने पद से इस्तीफा दे दूंगा। लगातार सर बीजेपी जन चेतना सभा के जरिए मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को घेर रही है। आज आपने बड़ा ऐलान किया।
अरे भाई, अरविंद केजरीवाल यही बात कहता था कि मुझे मुख्यमंत्री बनाओ, दो कमरे का घर लूँगा, छोटी गाड़ी में चलूँगा, सिक्योरिटी नहीं लूँगा। आज वो राजमहल में रह रहे हैं। एक सौ इकहत्तर करोड़ रुपया उस राजमहल की शान शौकत के ऊपर, मरम्मत के ऊपर, उस खर्च किया है। अरविंद केजरीवाल ने पिछले आठ नौ सालों में delhi को बर्बाद किया है। अरविंद केजरीवाल से मैं आपके चैनल के माध्यम से पूछना चाहता हूं कि आपने delhi में कोई एक नया स्कूल खोला है? नहीं खोला। आपने कहा था हम बीस कॉलेज खोलेंगे, एक कॉलेज आप खोल नहीं पाए। जो कॉलेज कभी मदनलाल खुराना जी ने खोले थे, साहिब सिंह वर्मा जी ने खोले थे, आज उन बारह कॉलेजेस के टीचिंग स्टाफ को, नॉन टीचिंग स्टाफ को सैलरी नहीं मिल रही है। हमारे प्रोफेसर सड़क पर जूते साफ करने के लिए मजबूर हो गए हैं। अरविंद केजरीवाल ने delhi में कोई फ्लाईओवर नहीं बनाया, आयुष्मान भारत योजना लागू नहीं होने दी जिससे कि मोदी जी की सरकार पाँच लाख रुपए तक का गरीब आदमी का मुफ्त इलाज करवा सके। delhi के अंदर ओल्ड एज पेंशन बंद कर रखी है, किसी गरीब आदमी को उन्होंने राशन कार्ड बना के नहीं दिया। मोदी जी की सरकार बहत्तर लाख राशन कार्डधारियों को हर महीने चार किलो गेहूं, एक किलो चावल मुफ्त उपलब्ध कराती है। अगर केजरीवाल उनको राशन कार्ड बना के दे दे तो लाखों और लोगों को मुफ्त राशन मिल सकता है। अरविंद केजरीवाल की सरकार आज delhi के लोगों को दूषित पानी उपलब्ध करा रही है। अभी ये जल बोर्ड की रिपोर्ट आई है, चौंतीस परसेंट लोगों को गंदा पानी सप्लाई किया जा रहा है, उसको पीकर लोगों के पेट खराब हो रहे हैं, किडनी खराब हो रही है, लीवर खराब हो रहे हैं, लोग कैंसर से पीड़ित हो रहे हैं। अरविंद केजरीवाल ने पिछले आठ सालों में कोई एक नया हॉस्पिटल नहीं बनाया। हॉस्पिटल्स की हालत इतनी ख़राब है कि सुप्रीम कोर्ट को कहना पड़ा कि अस्पताल की हालत बूचड़ खाने से भी ज़्यादा ख़राब है। जो मोहल्ला क्लिनिक्स है वो बंद पड़ी हुई है। अगर कोई मोहल्ला क्लिनिक खुली हुई है उसमें डॉक्टर है तो दवाई नहीं है, दवाई है तो डॉक्टर नहीं है, डॉक्टर और कर्मचारियों को सैलरी नहीं दी जा रही है। delhi की सड़कें टूटी पड़ी हैं, थोड़ी सी बरसात हो जाए delhi डूब जाती है। कॉन्ट्रैक्ट वर्कर्स को इन्होंने रेगुलाइज करने की बात कही थी, आज तक किसी कॉन्ट्रैक्ट वर्कर को रेगुलाइज नहीं किया। चौबीस हज़ार गेस्ट टीचर्स को, लगभग पंद्रह हज़ार डी टी सी के वर्कर्स को इन्होंने रेगुलाइज करने की बात कही थी, कोई किसी को रेगुलाइज नहीं किया गया। delhi में कोई एक नई डी टी सी की बस नहीं खरीदी गई है। तो अरविंद केजरीवाल ने इस delhi को पूरी तरह से बर्बाद कर दिया। इस delhi को लूटा भी है और इस delhi को उन्होंने पूरी तरह से बर्बाद भी किया है। इसलिए अरविंद केजरीवाल का जब तक त्यागपत्र हो नहीं जाएगा, भाजपा के कार्यकर्ता पूरी delhi में अपने आंदोलन को तेजी से आगे बढ़ाएंगे।
latest खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल या फिर लॉग ऑन करें W W W dot Delhi Darpan T V dot com. खबरों की कवरेज और विज्ञापनों के लिए संपर्क करें इस नंबर पर।